दोस्तों कल सबके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि कल stock market क्या है, बंद है खुला है। आप देख सकते हो मिंट पे आप जाके, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पहला क्वेश्चन ये आ रहा है कि मैक्सिमम लोग ये सोच रहे हैं कल फ्राइडे है, कल देखिएगा ट्रेडिंग होगी, कल काफी बड़ा दिन है, काफी बड़े आउटकम आज आपको देखने को मिलेंगे। तो इंडियन stock market कल क्या है, क्लोज है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरीके से जो इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रही है, अभी मैं आपको डेट के साथ दिखा दूंगा। तो अगर आप मिंट पे भी अभी अपडेट देखोगे, जस्ट अभी जो अपडेट आपको देखने को मिला है, तो आप देख सकते हैं the Indian stock market will remain close. यहां पे आपको देखने को मिल रहा है remain close on Friday due to Mahashivratri. देखिएगा कल एक बहुत बड़ा देखिएगा दिन है, महाशिवरात्रि है, और आपको पता है ये एक तरीके से गस्टेड हॉलीडे होता है जहां पे मैक्सिमम देखिएगा गवर्नमेंट एम्प्लॉइज और बहुत सारी चीजें बंद होती हैं। तो ऐसे में ये देखना होता है कि stock market हमारा बंद है कि खुला है, क्योंकि आपको पता है ये सारी चीजें भी मैं आपको बता भी दूंगा आप कहां पे चेकआउट कर सकते हैं। आपको गूगल पे देखिएगा जस्ट सर्च करके डालना है बीएसई हॉलीडे, तो आपको पूरा कैलेंडर देखने को मिल जाएगा, पूरा एक शेड्यूल वे में पूरा कैलेंडर देखने को मिल जाएगा कि stock market में किस पर्टिकुलर मंथ में कितने हॉलीडे आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो stock market में यहाँ पे लिस्ट आ चुकी है 2024 की, और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक मार्केट कल ओपन होगा और ओपन भी वो 5 बजे होगा, तो वो आपको पता होना चाहिए, जहां पे आप डेरिवेटिव मार्केट में भी ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो। तो एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो अगर आप देखेंगे तो 8 मार्च आपको देखने को मिल रहा है, कल फ्राइडे है, और फ्राइडे को यूजुअली आपको पता है अगर नॉर्मल वीक होता है तो वहां पे मार्केट खुला रहता है कल, लेकिन महाशिवरात्रि है तो यहां पे अगर आप चेकआउट करेंगे तो बीएसई हॉलीडे 2024 पे जाके तो आप चेकआउट कर सकते हैं कि यहां पे stock market बंद आपको देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप देख रहे हो कि stock market यहां पे आपको बंद देखने को मिल रहा है। तो यहां पे आगे अगर आप देखेंगे तो इक्विटी मार्केट, चाहे वो देखिएगा डेरिवेटिव का हो, चाहे देखिएगा इंडेक्स का हो, इक्विटी मार्केट बीएसई हॉलीडे पे आपको देखने को मिल रहा है पूरी तरीके से महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में यहाँ पे क्लोज है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं केवल इक्विटी stock market, यहां पे बहुत सारे ऐसे सेगमेंट हैं stock market में जो हॉलीडे वाले भी दिन, या फिर अगर आप देखेंगे जहां पे stock market नॉर्मली क्लोज होता है इक्विटी का, वहां पे भी ओपन रहते हैं, जहां पे लोग ज्यादा ट्रेड भी करते हैं, लिक्विडिटी भी होती है और मार्केट के व्यू भी आपको देखने को मिलेंगे। और कल कौन-कौन से बाजार खुले होंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो कल आपको देखिएगा जो कमोडिटी का डेरिवेटिव सेगमेंट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कमोडिटी का डेरिवेटिव सेगमेंट जो आपको देखने को मिल रहा है वो पूरी तरीके से यहाँ पे नहीं क्लोज होगा। यहाँ पे महाशिवरात्रि के दिन आपको यहाँ पे भी छुट्टी दिखा रहा है, लेकिन अभी मैं आपको टाइमिंग बताऊंगा कि कल कहाँ पे देखिएगा आप ट्रेड कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं कि मार्च 8 वाले दिन यहाँ पे आपको पता है कमोडिटी का डेरिवेटिव सेगमेंट जहाँ पे आप ऑप्शन ट्रेडिंग भी कर सकते हो, वहां पे दो सेशन में मार्केट खुलता है। पहला मॉर्निंग सेशन 9 से 5 आप देख सकते हो यहाँ पे, और दूसरा इवनिंग सेशन होता है 5 बजे से 11:30 बजे। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कल आपको मॉर्निंग वाला सेशन तो क्लोज देखने को मिल रहा है, यानी कि महाशिवरात्रि का मॉर्निंग वाला सेशन तो आपको क्लोज देखने को मिल रहा है, यानी 9 से 5 तो मार्केट बंद रहेगा। लेकिन जो यहाँ पे इवनिंग वाला सेशन है आप देख सकते हो ये ओपन आपको देखने को मिलेगा, यानी कि कल 5 बजे से ग्यारह बज के तीस मिनट तक, ग्यारह बज के पचपन मिनट तक आप गोल्ड में, आप कमोडिटीज में, क्रूड में, सब में ट्रेड कर सकते हो। और आपको पता है इस पर्टिकुलर मार्केट में भी बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी है, और जब हॉलीडे होता है तो प्रॉपर वे में आप स्ट्रैटेजी बना के यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो और क्लू ले सकते हो कि कैसे देखेगा, बिहेव करेगा मंडे को आपका बाजार। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आप देख सकते हो इसके अलावा सारे ग्लोबल मार्केट खुले रहेंगे, लाइक क्रिप्टो मार्केट में भी आप अच्छे से ट्रेड कर सकते हो, फॉरेक्स में भी कर सकते हो, क्योंकि कल डाउ जोन्स भी ओपन रहेगा जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे, और कल नैस्डैक भी ओपन रहेगा। यानी कि जितने भी ग्लोबल मार्केट जिससे आप क्लू लेते हो, लाइक निक्केई, हैंगसेंग, नैस्डैक, देखिएगा डाउ फ्यूचर, यूरोपियन मार्केट, ये सारे ओपन आपको देखने को मिलेंगे। तो आप यहाँ पे फोकस कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करिए। Thank you so much.